नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फलों के बारे में। जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि फल खाना हमारे शरीर के लिए, सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है, बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। लेकिन दूसरी ओर कुछ फल ऐसे भी होते हैं जिन्हें हमें सुबह खाली पेट या सुबह के वक्त नहीं खाने चाहिए। आखिर ऐसे कौन से फल हैं और इसके पीछे का कारण क्या है ना खाने का, आज मैं आपको इस वीडियो में यही सब बताऊंगी। तो प्लीज़ आप मेरा ये वीडियो ध्यान से देखिएगा और एंड तक देखिएगा। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे केले के बारे में। केले में मैग्नीशियम की मात्रा बहुत अधिक होती है और इसी इसीलिए इसे सुबह नहीं खाना चाहिए। और दूसरी, दूसरा Fruit है हमारा जो है वो है नाशपाती। सुबह खाली पेट खाने से हमारा जो डाइजेशन है वो बिगड़ सकता है, इस पर ज़्यादा असर पड़ता है। तो नाशपाती भी हमें सुबह खाली पेट नहीं खानी चाहिए। इसके अलावा सुबह के समय हमें कौन से फल नहीं खाने चाहिए? देखिए दोस्तों, खट्टे फल। खट्टे फलों को आप दिन में कभी भी खा सकते हैं, लेकिन खाली पेट सुबह सुबह अमरूद, संतरा, अंगूर जैसे फल, खट्टे फल और ज़्यादा फाइबर वाले फल से हमें परहेज़ करना चाहिए, जो कि हमारी हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता, क्योंकि इनमें फ्रुक्टोज़ और फाइबर बहुत ज़्यादा होता है और वो आपके शरीर का मेटाबॉलिज्म को स्लो डाउन कर सकता है। तो इसीलिए हमें खट्टे फलों का सेवन सुबह के वक्त नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो। तो ध्यान रहिए, ध्यान रखिएगा कि कभी भी सुबह के वक्त आप ये खट्टे फलों का सेवन ना करें, ताकि ऐसा ना हो कहीं कि आप, अगर आप ये सोचकर फल खा रहे हो कि आपके शरीर को फ़ायदा मिलेगा कि आपको इसकी जगह पे कोई नुकसान हो, इसीलिए आप खट्टे फलों का सेवन सुबह के वक्त ना करें तो ज़्यादा अच्छा होगा। और इसके अलावा आप दूसरे फल खा सकते हैं जैसे पपीता, सेब, इन फलों का सेवन आप सुबह कर सकते हैं, वो आपके लिए बहुत ही अच्छे होंगे। तो धन्यवाद दोस्तों, आप ज़रूर कमेंट में बताइएगा कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा।